flight ka boarding pass online निकालने के लिए आप अपने mobile se with in दो मिनट में निकाल सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका flight ka boarding pass नहीं है और निकालना चाहते हैं तो गूगल पे जाएंगे, जिस airlines का टिकट आपके पास है उस airlines का नाम लिखेंगे। मेरे पास indigo का है तो मैं यहाँ पे indigo boarding pass लिख दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर लिखने के बाद सर्च करना है आपको। सर्च करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको दिखाई देगा view and print boarding pass, इस वाले ऑप्शन पे आपको करना होगा क्लिक। दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ से ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप अपना boarding pass प्रिंट निकाल सकते हैं या देख भी सकते हैं। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे पीएनआर नंबर देना होगा या बुकिंग रेफरेंस नंबर, ये दोनों सेम ही होता है। तो हम यहाँ पे flight का पीएनआर नंबर डाल देंगे। आपका flight का पीएनआर नंबर आपके flight के टिकट पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन में ईमेल आईडी या लास्ट नेम डालना होगा, जिसका भी flight का टिकट है उसका लास्ट नेम यहाँ पे इंटर कर दीजिए। इंटर करने के बाद आपका पीएनआर नंबर हो गया, आपका लास्ट नेम हो गया। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे कर दीजिए क्लिक। दोस्तों, जैसे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आपका boarding pass का डिटेल्स यहाँ पे ओपन होगा। आप देखेंगे नीचे आपका नाम शो करेगा, उसके बाद आपका flight कहाँ से कहाँ तक जाने वाला है, सारे डिटेल्स आपका ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे checkin का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे checkin वाले ऑप्शन पे करना होगा क्लिक। दोस्तों, आपको याद होगा जब भी लोग जाते हैं flight के लिए तो लाइन में खड़े रह करके checkin कराते हैं, वही checkin आप यहाँ से खुद कर रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ से कुछ हेल्थ रिलेटेड इंस्ट्रक्शन मिलेगा, आप इसको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, नहीं देखना चाहते तो इसको छोड़ दीजिए। नीचे आपका नाम शो करेगा और आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एक देना होगा। तो आपके पास जो भी मोबाइल नंबर है अपना मोबाइल नंबर दे दीजिए। मोबाइल नंबर देने के बाद आप ईमेल आईडी दे दीजिए। ईमेल आईडी देने के बाद नीचे अपना पूरा एड्रेस लिख दीजिए, P N R P pin code वगैरह सारे चीज़ लिखने के बाद आपको यहाँ पे जो भी डिटेल्स है ये सारे चीज़ एक बार स्टडी कर लीजिए, पढ़ लीजिए अगर पढ़ना चाहते हैं तो। अगर नहीं पढ़ना चाहते हैं तो छोड़ दीजिए, मुश्किल नहीं है, ठीक है। नीचे आपको यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे करना होगा क्लिक। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको एक मैसेज मिल जाएगा, your boarding pass details will be send to your registered mobile number and email address, right. तो आप थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा तो आपके स्क्रीन पे भी आपका boarding pass यहाँ पे शो होगा। आप देखिए यहाँ पे बैगेज के बारे में बता रहा है, अगर एक्स्ट्रा बैगेज है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, एक्स्ट्रा बैगेज नहीं है तो आप यहाँ से इसको कट कर दीजिए, ठीक है। कट कर देने के बाद नीचे देखेंगे तो आपका boarding pass आपके सामने आपके स्क्रीन पे ऐसा ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा flight का, कि आपका flight का बोर्डिंग टाइमिंग क्या है, किस जोन में आपका flight जाएगा और किस गेट नंबर से आपका flight फ्लाई करने वाला है। सारे डिटेल्स आपके सामने ऐसे boarding pass में मिल गया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं गेट नंबर भी दे दिया, बोर्डिंग टाइमिंग भी दे दिया, बोर्डिंग जोन भी दे दिया, आपका सीट नंबर भी दे दिया, सारे डिटेल्स आपका आपके सामने हो गया, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इसको आपको सेव कर लेना है, ठीक है। सेव करके आप अपने mobile में रख सकते हैं। तो देखिए सेव पीडीएफ का एक ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे, तो सेव पीडीएफ वाले ऑप्शन पे मैं करके दिखाता हूँ। सेव पीडीएफ पे गया, नीचे देखिए सेव हो गया, यहाँ पे ओपन हो जाएगा सामने। ओपन होने के बाद यहाँ पे डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा, डाउनलोड भी यहाँ से कर सकते हैं। सेव कर लीजिए जिस फाइल में जहाँ पर सेव करना चाहते हैं। सेव करने के बाद अगर किसी के पास सेंड करना है तो आप आसानी से उसके व्हाट्सअप पर भी इसको सेंड कर सकते हैं। देखिए हम यहाँ से व्हाट्सअप पे सेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो व्हाट्सअप पे इसलिए मैं सेंड करता हूँ कि सेफ रहता है थोड़ा। तो फाइल को यहाँ से फिर लिया, ओपन किया। ओपन करने के बाद डायरेक्ट हम यहाँ से boarding pass send कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप लोग आसानी से चेक कर सकते हैं, अपना boarding pass निकाल सकते हैं, किसी के पास भेज सकते हैं। अगर यहाँ पे देखिए ईमेल पे, तो यहाँ बता रहा है ईमेल boarding pass, मतलब कि आपके ईमेल पे भी boarding pass आपका सेंड कर दिया गया है। अगर आप अपना ईमेल चेक करेंगे तो आपका ईमेल पे भी आपका boarding pass यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए यहाँ से रिफ्रेश करते हैं, यहाँ पे indigo boarding pass आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कर रहे हैं क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए boarding pass, उसके बाद आपका पैसेंजर का नाम वगैरह शो करेगा। नीचे जाएंगे तो देखिए यहाँ पे व्यू boarding pass यहाँ से देख सकते हैं। एक नीचे एक पीडीएफ फाइल दिया होगा, देखिए नीचे एक पीडीएफ फाइल है, इस पीडीएफ फाइल पे हम यहाँ पे करेंगे क्लिक। उसके बाद आपका boarding pass आपके ईमेल पर भी आ चुका है। तो बहुत ही आसान है, सिंपल है प्रोसेस। अगर आप इस boarding pass को भी अपना सेव करना चाहते हैं, किसी के पास भेजना चाहते हैं तो आसानी से आप भेज सकते हैं। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग आसानी से अपने mobile से भी ये काम कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हमेशा हम ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पर लेकर के आते रहते हैं। Thank you so much for watching my video.